ओके, देखो आज का अपना टॉपिक है Thermodynamics और Thermodynamics के इंपॉर्टेंट लॉ कौन से हैं। सबसे पहले ये लॉ है क्या चीज, मतलब अपन क्या पढ़ने वाले हैं, है ना, मतलब ये थर्मो है क्या। तो तुम सब एक चीज समझना, सपोज करो कि ये एक कंटेनर है, मान लो ये एक कंटेनर है जो सब तरफ से बंद है, और मान लो कि इस कंटेनर में कोई गैस है, मान लो कि इस कंटेनर में मैंने क्या कर रखा है, किसी गैस को बंद कर रखा है। तो अगर मुझे इस गैस की प्रॉपर्टी समझनी है, मुझे मतलब पता करना है कि इस गैस की कौन सी कौन सी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, तो एक प्रॉपर्टी होती है वो होती है प्रेशर। एक प्रॉपर्टी होती है वो कौन सी होती है, प्रेशर, मतलब गैस का प्रेशर कितना है। एक प्रॉपर्टी होती है वो होती है टेम्परेचर, कि भैया इस कंटेनर में जो गैस बंद है उसका क्या टेम्परेचर है। एक प्रॉपर्टी होती है वो होती है वॉल्यूम, कि यार इस कंटेनर का वॉल्यूम कितना है, मतलब कंटेनर में प्रेशर कितना है, कंटेनर का टेम्परेचर कितना है, कंटेनर का वॉल्यूम कितना है। और चौथा सबसे इंपॉर्टेंट, आप बताओ कि इस कंटेनर में कितनी गैस भरी हुई है। तो वो अपन किससे निकालते हैं, नंबर ऑफ मोल्स से, है ना। तो बेसिकली आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम ये पढ़ेंगे कि किसी भी कंटेनर में अगर मान लो कोई गैस बंद है तो उसके प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स, इन सब में क्या रिलेशन होता है। तो आज की बेसिकली अपनी क्लास बेसिक्स के ऊपर है, मतलब अगर तुम्हें आज के बेसिक्स समझ में आ गए ना तो अपन आगे, तुम आगे बहुत अच्छे से न्यूमेरिकल वगैरह सॉल्व करोगे, डेरिवेशन वगैरह भी तुम्हें अच्छे से समझ में आ जाएगी। इसलिए आज की क्लास इंपॉर्टेंट है कि आज की क्लास में बेसिकली हमने क्या पढ़ने वाले, हम ये पढ़ने वाले कि अगर मान लो कोई कंटेनर है और उसके अंदर कोई गैस बंद है तो उस गैस का प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स, इन सब में क्या रिलेशन है। तो बेसिकली आज की क्लास किस बारे में, इस बारे में। तो लिखो अपनी कॉपी में, सबसे पहला लिखो बॉयल्स लॉ। सबसे पहला अपनी कॉपी में टॉपिक लिखो, वो लिखो Boyle's law, B O Y L E, Boyle's law. तो सबसे पहले तुम बॉयल्स लॉ समझो कि बॉयल्स लॉ होता क्या है। तो लिखो अपनी कॉपी में बॉयल्स लॉ होता क्या है, पहले समझना। और मैं तुम्हें सब रियल लाइफ एग्जांपल दूँगा। जैसे अगर मान लो कि तुम्हारे हाथ में कोई गुब्बारा है, तुम्हारे हाथ में कोई गुब्बारा है और मान लो गुब्बारे के अंदर कोई गैस भरी हुई है, और अब तुम गुब्बारे पे प्रेशर लगाओ। अब तुम क्या करो, गुब्बारे पे सब तरफ से प्रेशर लगाओ। तो आप मुझे बताओ, अगर आप इस गुब्बारे पे प्रेशर लगाओगे तो इसका जो वॉल्यूम है वो बढ़ेगा कि घटेगा? खुद बताओ। आप गुब्बारे को हाथ में पकड़ो और सब तरफ से दबाओ, आप मुझे बताओ क्या होगा, इसका वॉल्यूम घटेगा? तो अगर तुम किसी भी कंटेनर में, मान लो किसी कोई भी कंटेनर है, अगर उस कंटेनर पे प्रेशर बढ़ाते हो तो होता क्या है, उसका वॉल्यूम घटता है। ये आपका बॉयल्स लॉ है। तो बॉयल्स लॉ क्या बोलता है, तो लिखो अपनी कॉपी में, बॉयल्स लॉ में लिखो, at constant temperature, एट कांस्टेंट टेम्परेचर, और याद रखना अब ये वर्ड बार बार आएगा, कांस्टेंट टेम्परेचर को हम बोलते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस। कांस्टेंट टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं? आइसोथर्मल प्रोसेस। तो अगर मैं वर्ड यूज करूँगा आगे जाके कि यार ये प्रोसेस आइसोथर्मल है, तो अपने आप ही तुम्हारे दिमाग में क्या आना चाहिए? अच्छा, मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट है। तो at constant temperature pressure is inversely proportional to volume. Pressure is inversely proportional to volume. Pressure is inversely proportional to volume. तो तुम खुद सोचो, अगर किसी कंटेनर को आप कंप्रेस करोगे तो उसका वॉल्यूम क्या होगा? घटेगा ना। तो किसी भी कंटेनर पे अगर आप प्रेशर बढ़ाओगे तो उसका वॉल्यूम क्या हो जाता है? घट जाता है। लिख लो अपनी कॉपी में। तो बॉयल्स लॉ में प्रोसेस कौन सी होती है? आइसोथर्मल। तो लिखना क्या है तुम्हें? At constant temperature pressure is inversely proportional to volume. तो अगर किसी कंटेनर पे तुम प्रेशर बढ़ाओगे तो उस कंटेनर का वॉल्यूम क्या हो जाएगा? घट जाएगा। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। और फिर एक न्यूमेरिकल मैं करूँगा, अगला न्यूमेरिकल तुम्हें करना है। एक बार लिख लो इसको अपनी कॉपी में, ठीक है। अब तुम ध्यान से सुनो, अब तुम ध्यान से सुनो, इसके न्यूमेरिकल करते कैसे देखो, इसके न्यूमेरिकल करते कैसे, अब तुम ध्यान से देखो। तो pressure inversely proportional to volume था, तो हम क्या लिख सकते हैं? इस प्रपोर्शन को रिप्लेस करो एक कांस्टेंट से, तो ये हो जाएगा P equal to K upon V। याद रखना फिजिक्स में आप प्रपोर्शन को रिप्लेस करके क्या लगा सकते हो? K लगा सकते हो। तो P equal to क्या हो गया? K upon V। इसको मैं क्या लिख सकता हूं? PV equal to K लिख सकता हूं, लिख सकता हूं। ये V अगर उधर जाएगा तो PV equal to K। तो याद रखना, अब एक लाइन सुनना, तुम कभी भी प्रेशर और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर एक कांस्टेंट आएगा। तो याद रखना ये इक्वेशन बहुत काम की है, P1 V1 equal to P2 V2। तुम कभी भी प्रेशर और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करो, चाहे वन पॉइंट नंबर वन पे चाहे पॉइंट नंबर टू पे, आपका जो मल्टीप्लीकेशन का आंसर है वो हमेशा क्या रहेगा? सेम रहेगा। तो ये इक्वेशन है बॉयल्स लॉ की। अब इसका एक न्यूमेरिकल मैं सॉल्व करूँगा, अगला न्यूमेरिकल तुम्हें सॉल्व करना है। तो लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। P inversely proportional to V था, प्रपोर्शन की जगह कांस्टेंट लगाया K, तो P equal to क्या हो गया? K upon V। फिर V को मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके उधर ले गया, तो PV equal to क्या आया? कांस्टेंट। तो P into V constant का मतलब क्या है? आप कभी भी प्रेशर और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करो, उसका जो प्रोडक्ट है ना वो एक कांस्टेंट रहेगा। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो, फिर अपन न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। तो एक न्यूमेरिकल मैं करूँगा, वो तुम्हें सिर्फ देखना है, अगला पूरा तुम्हें करना है, ठीक है। लिख लो इसको। और एकदम बेसिक कॉमन सेंस है यार, अगर तुम किसी चीज को कंप्रेस करते हो तो उसका वॉल्यूम क्या होता है? घटता है, है ना। अगर कोई चीज एक्सपांड कर रही है तो उसमें प्रेशर घटेगा और वॉल्यूम बढ़ेगा।
ठीक है, तो एक क्वेश्चन अब मैं कर रहा हूं, अगला तुम्हें करना है। तो क्वेश्चन क्या है, अब लिख, ये मैं कर रहा हूं, आपको नहीं लिखना है, आप सिर्फ देखो। A container, a container of volume 2 meter cube has pressure equal to 10,000 pascal inside it. तो एक कंटेनर है, उसका वॉल्यूम कितना है, 2 मीटर क्यूब, अंदर प्रेशर कितना है, 10,000 pascal. If pressure is increased to, अब जो मान लो प्रेशर है, if pressure is increased to 20,000 pascal, what will be the final volume? तो आपको बताना है कि फाइनल वॉल्यूम कितनी होगी, what will be the final volume. तो बेसिकली मेरे पास एक कंटेनर है, a container of volume 2 metre cube, तो we one कितना दे रखा है, 2 metre cube, has pressure of 10,000 pascal, अंदर प्रेशर कितना है, 10,000 पास्कल। ठीक है, अब ये क्या बोल रहा है, if pressure is increased to 20,000 pascal, अब मैंने प्रेशर बढ़ा के कितना कर दिया, 20,000 पास्कल कर दिया। तो क्वेश्चन है what will be the final volume, तो आपको बताना है कि फाइनल वॉल्यूम कितना होगा। तो कैसे निकालोगे, देखो अब भी मैंने आपको इक्वेशन लिखवाई थी, P one V one equal to P two V two. आप कभी भी प्रेशर और वॉल्यूम का मल्टीप्लीकेशन करो, आपका आंसर सेम आएगा। तो ये कितना आएगा, देखो two into ten thousand equal to twenty thousand into V two. तो देखो आपका we to कितना आएगा, चेक करो, ये ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड गया, आपका we to कितना आया, 1 मीटर क्यूब। और आना भी यही चाहिए था, क्यों? क्योंकि देखो आपने प्रेशर बढ़ाया तो आपका वॉल्यूम घट गया, पहले 2 मीटर क्यूब था, अब कितना हो गया, 1 मीटर क्यूब हो गया। किसी को इस क्वेश्चन में कोई डाउट है तो पूछो, क्योंकि अगला क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है। कोई भी डाउट है तो पूछो, वरना अगला क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। विदुषी, चारू, कोई डाउट है, दिशा तो पूछो, अब्दुल भाई, यश भाई, कोई डाउट है तो पूछो। तो तुम किसी भी कंटेनर पे प्रेशर बढ़ाओगे तो उसका वॉल्यूम घटेगा, प्रेशर घटाओगे तो उसका वॉल्यूम बढ़ेगा, है ना। तो अब एक क्वेश्चन तुम लोगों को सॉल्व करना है, प्लीज यार, सब आप लोग, सब लोग सॉल्व करोगे। तो क्वेश्चन है ये, a container, a container of volume 5 meter cube has pressure of 5000 pascal. If the volume, if the volume is increased If the volume is increased isothermally, मतलब मैंने टेम्परेचर कांस्टेंट रखा, if the volume is increased isothermally to 20 metre cube, find final pressure. तो आपको बताना है कि फाइनली प्रेशर कितना होगा। बताओ क्या आंसर आएगा इसका। A container of volume 5 metre cube, तो आप खुद चेक करो आपको क्या दे रखा है, हैज प्रेशर ऑफ 5000 पास्कल, तो कंटेनर के अंदर प्रेशर कितना है, 5000 pascal. If the volume is increased isothermally, मतलब बॉयल्स लॉ लगाना है, टू 20 मीटर क्यूब, तो पहले 5 था, अब मैंने 20 कर दिया, तो देखो मैंने वॉल्यूम बढ़ाया, फाइंड फाइनल प्रेशर। तो आपको बताना है कि बाद में प्रेशर कितना होगा। सोचो क्या आएगा इसका आंसर, लगाओ सब दिमाग, अब्दुल भाई लगाओ दिमाग लगाओ। A container of volume 5 metre cube, तो पहले कितना वॉल्यूम दे रखा है चेक करो, हैज प्रेशर ऑफ 5000 पास्कल, तो पहले कितना प्रेशर है चेक करो। If the volume is increased isothermally to 20 metre cube, तो V2 कितना है चेक करो, फाइंड फाइनल प्रेशर, तो P2 आपको निकालना है। तो आपको इक्वेशन क्या यूज करनी है, P1 V1 equal to P2 V2। तो V1 कितना था 5, P1 कितना था 5000, V2 कितना था 20, P2 आपको निकालना है, तो P2 कितना आ जाएगा चेक करो, तो 5000 इंटू पचास अपॉन बीस, ये आपका आंसर आएगा। चेक कर लो, चेक करो कितना आएगा, P1 V1 equal to P2 V2, ओ 50 नहीं है, तो ये आ जाएगा तुम्हारा 1250 पास्कल, 1250, ये इसका आंसर है। आया तुम्हें समझ में? तो बेसिकली ये तुम्हारा बॉयल्स लॉ है, और अब साथ साथ ही तुम बॉयल्स लॉ का ग्राफ बना लो, ठीक है। डाउट है तो पूछो, यश कोई डाउट है तो पूछ लो, चारू कोई डाउट है तो पूछ लो, नहीं तो अपन खत्म करके आगे बढ़ते हैं यार, है ना, क्योंकि ये फालतू क्वेश्चन है, इसमें मैं और क्वेश्चन और टाइम जाया नहीं करता हूँ। देखो तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा ध्यान से देखना। तो P inversely proportional to V था, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि आप प्रेशर बढ़ाओगे तो वॉल्यूम घटेगा, और प्रेशर घटाओगे तो वॉल्यूम बढ़ेगा, तो ये आपका ग्राफ बनेगा। और यहां पर लिख लेना कि टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, ये लिख लेना। ध्यान से देखो, आप प्रेशर घटा रहे हो, देखो प्रेशर घटा रहे हो तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, ये देखो, बस ये आपका ग्राफ है, बना लो इसको, ठीक है। अब हम नेक्स्ट लॉ पे आ रहे हैं फिर, ठीक है, ये हो गया। तो अब मैं नेक्स्ट लॉ पे आ रहा हूं, ये लिख लिया तुम लोगों ने, ठीक है। नेक्स्ट है अपना, वो लिखो अपनी कॉपी में चार्ल्स लॉ। नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में चार्ल्स लॉ। तो अब चार्ल्स लॉ क्या बोलता है, पहले तुम समझना। पहले तुम समझना कि चार्ल्स लॉ बोलता क्या है। देखो सपोज़ करो, याद है हम लोगों ने थर्मल एक्सपांशन पढ़ा था, तो थर्मल एक्सपांशन में क्या था याद है कि अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपके एटम्स दूर दूर हो जाते हैं और वॉल्यूम बढ़ेगा। सेम यही चार्ल्स लॉ है। तो चार्ल्स लॉ क्या बोलता है कि मान लो कि कोई कंटेनर है और उस कंटेनर में कोई गैस भरी हुई है, अगर मान लो तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो क्या होगा, ये सब एटम्स वाइब्रेट करेंगे और सब एक दूसरे से दूर दूर हो जाएँगे, तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा। तो चार्ल्स लॉ क्या बोलता है, चार्ल्स लॉ बोलता है कि at constant pressure, at constant pressure if temperature is increased, if temperature is increased volume will also increase. और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हो ना तो आपके एटम्स वाइब्रेट करते हैं, वाइब्रेट करते हैं तो वो एक दूसरे से टकराते हैं, टकराते हैं तो दूर दूर हो जाते हैं। तो इसलिए volume is directly proportional to temperature. और इस प्रपोर्शन को रिप्लेस करेंगे हम कांस्टेंट के से, V equal to K T, और यहाँ पे क्या इक्वेशन बनेगी, V1 upon V2 equal to T1 upon T2। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो इसको, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। एक न्यूमेरिकल मैं करूँगा, अगला न्यूमेरिकल तुम्हें करना है। और याद रखना कांस्टेंट प्रेशर, तो याद रखना कांस्टेंट प्रेशर का मतलब होता है कि ये कौन सी प्रोसेस है। कांस्टेंट प्रेशर वाली का नाम होता है आइसोबारिक। जैसे कांस्टेंट टेम्परेचर वाली कौन सी थी, आइसोथर्मल, वैसे ही कांस्टेंट प्रेशर वाली कौन सी हो जाएगी, आइसोबारिक। लिख लो अपनी कॉपी में। तो Boyle's law isothermal, Charles law isobaric. Boyle's law में क्या इक्वेशन थी, P inversely proportional to V। Charles law में क्या इक्वेशन है, V directly proportional to T। और कोई तुम्हें एग्जाम में पूछ भी ले कि यार ऐसा क्यों होता है, मान लो तुम्हारे एग्जाम में क्वेश्चन आ गया why will the volume increase if temperature is increased of any gas, तो आपको क्या आंसर करना है, आपको ये आंसर करना है कि भैया अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपकी गैस किससे बनी है, एटम से। तो अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो एटम वाइब्रेट करेंगे, तो पास पास में एटम्स होंगे, सब वाइब्रेट करेंगे तो सब दूर दूर हो जाएँगे, इसलिए वॉल्यूम बढ़ेगा। बात ही खत्म। आया समझ में? तो हर लॉ तुम्हें पता होना चाहिए, उसके पीछे का जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है वो भी आपको क्लियर होनी चाहिए। इसको लिख लो अपनी कॉपी में, V directly proportional to T। तो चार्ल्स लॉ क्या बोलता है, मानव ध्यान से सुनना, तूने एक लॉ मिस कर दिया है उसकी रिकॉर्डिंग देख लियो, दूसरा ध्यान से सुन।
चार्ल्स लॉ ये बोलता है कि अगर आपका प्रेशर कांस्टेंट है तो अगर आप किसी भी कंटेनर का टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उस कंटेनर का वॉल्यूम भी क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ाने पे एटम्स वाइब्रेट करते हैं, वाइब्रेट करके दूर दूर हो जाते हैं तो वॉल्यूम बढ़ जाता है। तो V directly proportional to T, और प्रोपोर्शन को रिप्लेस करो एक कांस्टेंट K से, तो V equal to हो जाएगा KT। और यहाँ पे क्या क्वेश्चन है, V1 upon V2 equal to T1 upon T2। लिख लो अपनी कॉपी में। फिर एक न्यूमेरिकल मैं करूँगा, अगला तुम्हें करना है, जो मैं करूँगा वो तुम्हें लिखना नहीं है, लिख लो इसको, ठीक है। तो अब देखो एक न्यूमेरिकल मैं कर रहा हूँ, तुम समझना, सब समझना। तो क्वेश्चन है ये, a container, a container of volume 5 meter cube has temperature of 100 degree Celsius. If temperature is increased to 200 degree Celsius, find final volume. तो अब आपको बताना है कि फाइनली क्या वॉल्यूम होगा। अब इन क्वेश्चन में पता है होता क्या है, मानद तो ध्यान से सुनना, क्योंकि बाकी सब लोगों ने तो क्या ऐसा क्वेश्चन देखा हुआ है। एक सेकंड रुक जाना। देखो अब तुम याद रखना, Thermodynamics में कभी भी टेम्परेचर सेल्सियस में मत लेना, हमेशा केल्विन में लेना। तो a container of volume 5 metre cube, मतलब पहले कितना वॉल्यूम दे रखा है, 5 metre cube, has temperature of 100 degree Celsius. तो T1 कितना है, 100 डिग्री, पर केल्विन में कैसे कन्वर्ट करोगे, 273 ऐड कर दो, तो आपका इनिशियल टेम्परेचर कितना आया, 373 kelvin. If temperature is increased to 200 degree Celsius, तो आपका फाइनल टेम्परेचर कितना है, 273 प्लस 200, तो ये कितना आ जाएगा, 473 केल्विन। फाइंड फाइनल वॉल्यूम। तो आपको बताना है कि बाद में वॉल्यूम कितना होगा। अभी मैंने तुम्हें इक्वेशन लिखवाई, V1 upon V2 is equal to T1 upon T2। इससे ज्यादा आसान क्या हो सकता है? आपके पास V1 है, T1 है, T2 है, आपको V2 निकालना है। कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो कि सर ये डाउट आ रहा है, आप हमें वापस एक्सप्लेन कर दो। कभी भी टेम्परेचर सेल्सियस में मत लेना, केल्विन में ही लेना। कोई डाउट है तो पूछो। ओके, ये आपको लिखना नहीं था, अगला क्वेश्चन तुम्हें ही सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन है ये, सब ध्यान से देखना। A container of volume 2 meter cube has temperature of 27 degree Celsius. What will be the volume? What will be the volume if temperature is increased to 127 degree Celsius. Solve करो। सॉल्व करो सब। मानत भाई सॉल्व करो, अब्दुल भाई चेक करो क्या आएगा इसका answer. A container of volume 2 metre cube V1 दे रखा है has temperature of 27 degree Celsius T1 दे रखा है केल्विन में कन्वर्ट करना प्लस 273 करके। What will be the volume if temperature is increased to 127 degree Celsius? Check करो चारू, क्या आंसर आएगा विदुषी? जल्दी बताओ, क्या आंसर आएगा इसका? चेक करो। A container of volume 2 metre cube तो पहले कितना वॉल्यूम था? 2 metre cube has temperature of 27 degree Celsius तो T1 कितना आ जाएगा? 273 प्लस 27 तो अगर तुम्हें नहीं पता हो तो ये होता है 300 kelvin. What will be the volume if temperature is increased to 127 तो T2 कितना हो जाएगा? 273 प्लस 127 तो ये कितना हो जाएगा? 200 300 ये हो जाएगा 400 केल्विन और आपको V2 निकालना है। चेक करो। V1 upon V2 equal to T1 upon T2 कितना आ रहा है ये? तो 2 अपॉन we to और T1 कितना है? 300 ये कितना है? 400 तो आपका V2 कितना आ जाएगा? आठ बाय तीन मीटर क्यूब। इतना ही आ रहा है कि किसी का कुछ और आ रहा है? ये आंसर है इसका। अब कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, नहीं तो मैं नेक्स्ट लॉ पे जा रहा हूँ। किसी को इसमें कोई डाउट है? दिशा, कोई डाउट है तो बोलो यार, प्लीज़ यार। डाउट तुम बोल सकते हो, मुंह फट होके बोलो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर डाउट है तो पूछो यार। चारों कोई डाउट है? कितने को क्लियर हो गया?
सर
हाँ पूछो।
सर इसका टेम्परेचर केल्विन में ही क्यों लेते हैं?
क्योंकि बेटा जो आपका आइडियल गैस इक्वेशन लिखी जाती है ना, आगे अपन जो आइडियल गैस इक्वेशन लिखेंगे उसमें हम एक चीज निकालते हैं पोटेंशियल एनर्जी, और वो potential energy minus two seventy three का रेफरेंस लेके निकाली जाती है। इसलिए थर्मो में टेम्परेचर हमेशा केल्विन में ही लिया जाता है। तो ये जितने फॉर्मूले हमने पढ़े ना, ये सब फॉर्मूले केल्विन पे ही डिपेंड करते हैं, वरना फॉर्मूले चेंज हो जाएँगे।
ओके।
तुम्हें अगर ये चीज नहीं पता है तो मैं तुम्हें बताऊँ कि अभी तक दुनिया में मिनिमम हम अभी तक किसी टेम्परेचर पे पहुँचे ना, तो वो तुम्हारा माइनस टू सेवेंटी थ्री है। तो फिजिक्स क्या करता है? फिजिक्स इसी को रेफरेंस ले लेता है। तो जीरो केल्विन का मतलब क्या होता है? माइनस टू सेवेंटी थ्री। तो इसलिए हम हमेशा टेम्परेचर, इसको बोलते हैं एब्सोल्यूट टेम्परेचर, और ये हमेशा किसमें लिया जाता है? केल्विन में ही लिया जाता है। सेल्सियस में कभी नहीं लेते। सेल्सियस में तो अपने इंडियन लोग लेते हैं और कोई नहीं लेते।
ठीक है, तो अब तक हमने दो लॉ पढ़े, बॉयल्स लॉ उसमें आइसोथर्मल था, चार्ल्स लॉ उसमें आइसोबारिक था। अब तीसरा लिखो अपनी कॉपी में गैल्यूसेक्स लॉ। तीसरा लिखो अपनी कॉपी में गैल्यूसेक्स लॉ। तो अब तुम समझना गैल्यूसेक्स लॉ है क्या। अच्छा एक चीज, सॉरी हाँ, एक चीज मैं मिस कर गया, वो उसका ग्राफ, चार्ल्स लॉ का ग्राफ। सब अपनी कॉपी में चार्ल्स लॉ का ग्राफ बना लो। तो चार्ल्स लॉ क्या बोलता है कि V directly proportional to T। तो टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वॉल्यूम बढ़ेगा। तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा देखो, इधर वॉल्यूम है, इधर टेम्परेचर है, तो ऐसा ग्राफ बनेगा इसका। और यहाँ पे लिख लेना प्रेशर क्या है, प्रेशर कांस्टेंट है। फिर अपन नेक्स्ट लॉ पे आते हैं, लिख लो इसको अपनी कॉपी में। अब्दुल कहाँ पे डाउट आ रहा है भाई? क्या बोला उसमें डाउट आ रहा है? हाँ, दुनिया में मिनिमम टेम्परेचर जो अभी तक अटेंड हुआ है वो minus two seventy three degree के आसपास है, है ना। माइनस टू सेवेंटी थ्री मतलब क्या होता है? जीरो केल्विन होता है। तो फिजिक्स में जो स्केल्स होती है ना, जो भी स्केल अपन बनाते हैं फिजिक्स में, वो फिर अपन जीरो केल्विन के हिसाब से बनाते हैं। इसलिए अपन कोई भी सेल्सियस में नहीं लेता, सब केल्विन में ही लेते हैं। वो हम लोग थर्मामीटर सेल्सियस में बना देते हैं, वरना कोई लॉजिक नहीं है उसका। तो ये चार्ल्स लॉ है। तो चार्ल्स लॉ क्या बोलता है कि अगर आप वॉल्यूम बढ़ाओगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा और प्रेशर क्या रहेगा, कांस्टेंट। ठीक है, अब नेक्स्ट लॉ लिखो अपनी कॉपी में, गैल्यूसेक्स लॉ। और पहले मैं तुम्हें समझाता हूं कि गैल्यूसेक्स लॉ होता क्या है। बहुत आसान है, तुम समझना। अब तुम समझना, देखो सपोज करो कि ये कोई कंटेनर है और मान लो कि इस कंटेनर के अंदर एटम्स हैं, ठीक है, और मान लो अभी प्रेशर पी है और टेम्परेचर टी है। अब आगे बढ़ने से पहले तुम एक क्वेश्चन का आंसर करो। मान लो कि ये एक कार है और ये कार जा रही है बहुत धीरे धीरे टेन मीटर पर सेकेंड से एक दीवार की तरफ, और मान लो कि एक और कार है और इसकी वेलोसिटी है थाउजेंड मीटर पर सेकेंड और ये भी जा रही है कहां पे, ये भी जा रही है दीवार की तरफ। तो आप मुझे बताओ कि अगर ये दोनों दीवार से टकराएगी तो आप बताओ कौन दीवार पे ज्यादा फोर्स लगाएगा। एक गाड़ी जा रही है दस मीटर पर सेकेंड से, जैसे अगर मम्मी अपना हाथ धीरे से मारती है, एक केस में तेज मारती है, है ना। आप मुझे बताओ दोनों केस में किस केस में ज्यादा फोर्स लगेगा, पहले वाले में कि दूसरे वाले में? अब्दुल भाई बताओ एक बार क्या आएगा इसका आंसर।
पहले वाले केस में कार जा रही है 10 मीटर पर सेकंड से, दूसरे वाले में जा रही है थाउज़ेंड मीटर पर सेकंड से। तो आप मुझे बताओ कि कौन से वाले केस में ज़्यादा फोर्स लगेगा? सेकंड वाले केस में, है ना? क्योंकि जितनी ज़्यादा वेलोसिटी होगी, उतना ज़्यादा फोर्स लगाएगी ये। होता भी है, तुम ट्राई भी कर सकते हो। तुम धीरे से अपनी गाड़ी बचीकना और एक बार रेस देके बचीकना, तुम्हें पता पड़ जाएगा किस केस में ज़्यादा फोर्स लगेगा। चेक कर लेना। तो यही होगा, देखो, अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आपके एटम तेज तेज वाइब्रेट करेंगे। तो ये अगर तेज तेज वाइब्रेट करेंगे तो ये इस दीवार से जब टकराएँगे तो ज़्यादा फोर्स लगाएँगे तो टेम्परेचर बढ़ाने पे प्रेशर बढ़ जाता है। प्रेशर कौन सा प्रेशर? जो इन वॉल्स पे जो प्रेशर लग रहा है ना, इस कंटेनर की वॉल पे, तो होता क्या है, एटम बेसिकली वॉल पर टकराएगा, वापस आएगा। तो ये वॉल पे क्या लगाता है, फोर्स लगाता है। और प्रेशर क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, ये होता है प्रेशर। तो जितना टेम्परेचर तुम बढ़ाओगे, एटम उतना तेज वाइब्रेट करेगा और वो ज़्यादा प्रेशर लगाएगा। इसलिए P directly proportional to T। तो गैल्यूसेक्स लॉ क्या बोलता है, लिखो अपनी कॉपी में, एट कांस्टेंट वॉल्यूम, लिखो अपनी कॉपी में एट कांस्टेंट वॉल्यूम, और याद रखना कांस्टेंट वॉल्यूम का मतलब होता है आइसोकोरिक प्रोसेस। याद है अभी तक अपन ने तीन पढ़ ली, आइसोथर्मल, आइसोबारिक और ये तीसरी है isochoric. At constant volume pressure is directly proportional to temperature. Pressure is directly proportional, pressure is directly proportional to temperature. तो जो प्रेशर लगता है आपके कंटेनर की वॉल पे, ये कंटेनर है, इसकी दीवार है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है, टेम्परेचर के। लिख लो अपनी कॉपी में, at constant volume pressure is directly proportional to temperature, P directly proportional to T। लिख लो अपनी कॉपी में, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर अपन न्यूमेरिकल करते हैं इसका। तो अब तक हमने तीन लॉ पढ़े आज, Boyle's law, Charles law, Gay-Lussac's law. एक और लॉ है, फिर एक और लॉ है, लिख लो। ओके, डाउट है अब तक तो पूछ सकते हो। यश, कोई डाउट है? मानद, अब्दुल, कोई डाउट है तो पूछो। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो एटम तेज तेज वाइब्रेट करेंगे, तो प्रेशर भी क्या लगेगा, ज्यादा लगेगा। ठीक है, तो देखो इसका इक्वेशन लिखते हैं अपन पहले। तो P directly proportional to T है, प्रपोर्शन को रिप्लेस करो कांस्टेंट के से, तो P equal to K T, और न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए P1 upon P2 equal to T1 upon T2। ठीक है, एक तो ये टेम्परेचर किसमें लेना, केल्विन में, सेल्सियस में मत लेना। ठीक है, और इसका ग्राफ भी साथ साथ बना लो। तो मान लो ये प्रेशर है, ये टेम्परेचर है, तो टेम्परेचर बढ़ाओगे तो प्रेशर बढ़ेगा, लेकिन कब, जब वॉल्यूम क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। क्योंकि वॉल्यूम चेंज करेगी तो फिर फिर बहुत चीजें चेंज हो जाती है। इसलिए इन तीनों प्रोसेस में हमने एक एक चीज कांस्टेंट रखी। याद है बॉयल्स में टेम्परेचर कांस्टेंट था, चार्ल्स में आपका प्रेशर और इसमें आपका वॉल्यूम। देख लो अपनी लिख लो। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे आपका प्रेशर बढ़ता जाएगा। लिख लो, फिर एक न्यूमेरिकल करते हैं इसका। लिख लो इसको अपनी कॉपी, ठीक है। अब एक क्वेश्चन करते हैं हम इसका, और इस बार क्वेश्चन सीधा तुम ही करोगे, मैं नहीं कराऊँगा। आप इस इक्वेशन देख लो, P one upon P two equal to T one upon T two. तो क्वेश्चन है ये, if a container has pressure equal to 10,000 Pascal at 127 degree Celsius, comma, what will be the pressure? What will be the pressure if temperature is increased to, if temperature is increased to 227 degree Celsius isochorically? Isochorically का मतलब क्या है कि आपने वॉल्यूम क्या रखा, कांस्टेंट रखा। सॉल्व करो इस क्वेश्चन को, क्या आंसर आएगा सोचो। If a container has pressure of 10,000 Pascal at 127 degree Celsius, तो आप खुद सोचो मैंने आपको इस इक्वेशन में क्या दे रखा है। What will be the pressure if temperature is increased to 227 degree Celsius isochorically? Isochorically का मतलब क्या है, वॉल्यूम कांस्टेंट है। चेक करो क्या आएगा इसका आंसर, लगाओ सर दिमाग लगाओ, चेक करो, चेक करो P1 कितना है, चेक करो T1 कितना है, चेक करो P2 कितना है, चेक करो T2 कितना है, और फिर इक्वेशन लगाओ। Container has pressure of 10,000 pascal at 127, तो पहले कितना प्रेशर है, 10,000 पास्कल एट 127, तो अभी केल्विन में कन्वर्ट करो तो 127 प्लस 273, तो ये आ जाएगा 400 kelvin. What will be the pressure if temperature is increase to 227 degree Celsius? तो P2 नहीं है अपने पास, क्वेश्चन मार्क है, और ये कितना आ जाएगा 227 प्लस 273, तो ये आ जाएगा तुम्हारा 500 केल्विन। तो आप सॉल्व कर लो, P1 upon P2 equal to T1 upon T2, ठीक है। तो कितना आ जाएगा चेक करो, तो ये आ जाएगा 10,000 अपॉन P2, और T1 कितना है 400 और T2 कितना है 500। तो P2 कितना आ जाएगा 10,000 इंटू पाँच अपॉन चार, तो ये तो आ जाएगा तुम्हारा ढाई हजार, तो ये आ जाएगा तुम्हारा 12,500 पास्कल।
चेक करो। और कोई डाउट है आप तो मुझसे पूछो कि सर इसमें ये डाउट है, आप हमें वापस बता दो। और मैंने कुछ गलत किया है। अब्दुल, तूने वो तीन बाय दो क्या लिखा है रे? एक बार चेक करना। शुरू में आपका प्रेशर था दस हज़ार पास्कल, शुरू में टेम्परेचर था चार सौ केल्विन। बाद में मैंने टेम्परेचर कितना किया? 500 केल्विन। तो आपको बताना है बाद में प्रेशर कितना होगा। तो P1 one upon P two equal to T one upon T two बस सब वैल्यू पुट करिए और आंसर आ गया। इससे ज़्यादा आसान तो क्या हो सकता है लाइफ में यार? बताओ मुझे। सोचो, कुछ डाउट है तो पूछो, वरना मैं आगे बढ़ता हूँ। कोई भी डाउट है तब आप पूछ सकते हो। तो तीनों लॉ तुम्हारे खत्म होते हैं। किसी को इसमें डाउट है तो पूछो, वरना मैं आइडियल गैस इक्वेशन पे जा रहा हूँ। कोई डाउट है तो पूछो।
क्लियर है सर।
सबको क्लियर है? देखो डाउट है तो आप अभी पूछ सकते हो, है ना? कोई भी डाउट है तो बेटा आप पूछ सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके, कोई डाउट नहीं है तो फिर अपन जा रहे हैं आइडियल गैस इक्वेशन पे। तो one of the most important equation है जो तुम लोगों ने अभी तक शायद केमिस्ट्री में पढ़ ली होगी, आइडियल गैस इक्वेशन। तो आइडियल गैस इक्वेशन है क्या? तो मैंने तुम्हें क्लास की शुरुआत में ही बताया था कि हम क्या पढ़ने वाले आज, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, इन सब के बीच का रिलेशन। तो आइडियल गैस इक्वेशन बोलती है कि पीवी इक्वल टू होता है N R T, pressure into volume. N आपके लिए नया है तो एन होता है आपका नंबर ऑफ़ मोल्स, और एन अगर आपको निकालना नहीं होता है तो एन का फॉर्मूला होता है mass upon molar mass. R की वैल्यू तुम्हें याद रखनी है 8.314, लिख लो अपनी कॉपी में। और आर की यूनिट तुम निकालना सीखना, आर की वैल्यू क्या होती है 8.314, लिख लो अपनी कॉपी में। और आर की यूनिट कैसे निकालेंगे देखो, पीवी अपॉन एन टी लिख सकते हैं। एन और टी को नीचे भेज दिया तो प्रेशर की यूनिट क्या होती है newton upon metre square, volume की क्या होती है मीटर क्यूब, टेम्परेचर की क्या होती है केल्विन, और नंबर ऑफ़ मोल्स की क्या होती है एमओएल। तो मीटर स्क्वायर से ये गया तो आपका ये कितना आएगा newton metre upon kelvin mole. बहुत इंपॉर्टेंट है, आर की यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, आर की वैल्यू भी मत भूलना और कभी भी आर की ऐसा यूनिट भी मत भूलना। लिख लो अपनी कॉपी में। कई लोग इसको जे अपॉन के मोल भी लिखते हैं क्योंकि न्यूटन इंटू मीटर होता है जूल, है ना, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट जूल, तो J upon K into mole, K मतलब यहाँ पे केल्विन है, लिख लो अपनी कॉपी में। तो प्रेशर की unit newton upon metre square, volume की metre cube, number of moles की मैंने पुट करी एमओएल, टेम्परेचर की पुट करी मैंने केल्विन। तो लिख लो आर की जो यूनिट होती है वो होती है joule upon kelvin into mole, और यूनिट वैल्यू क्या है? 8.314। लिख लो इसको और फिर इसका न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं हम लोग। फिर इसका न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, लिख लो। हाँ आनंद भाई सही है, एक बार लिख लो इसको अपनी कॉपी में। और कोई डाउट है इस इक्वेशन में तो पूछो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो अब एक क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। इसका डायमेंशन मानद, इसका डायमेंशन निकालना भाई आसान है, रुक एक सेकंड रुक जाओ, हैंग करिए एक सेकंड रुक जाना ना। डायमेंशन पूछ रहे हो तो PV equal to N R T. अगर तुम्हें आर का डायमेंशन पता करना है तो पी होता है प्रेशर, तो प्रेशर का डायमेंशन होता है M L minus one T minus two. V मतलब वॉल्यूम, वॉल्यूम का होता है एल क्यूब, एल मतलब नंबर ऑफ मोल्स, इसका हो जाएगा मोल। आर का तो निकालना है, टेम्परेचर का क्या होता है केल्विन, तो इससे आ जाएगा तो डायमेंशन। तो आर का डायमेंशन कितना आएगा देख, M L square T minus two upon mole और केल्विन, ये आ जाएगा। ठीक है, और कुछ पूछना है तो पूछो। अच्छा, कुछ नहीं पूछना है तो अब अपन न्यूमेरिकल करते हैं। देखो तो एक न्यूमेरिकल है, एक न्यूमेरिकल मैं सॉल्व करूँगा, अगला तुम लोग सॉल्व करोगे। ठीक है, तो क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन है ये, a container, a container of volume 2 metre cube has pressure of 20,000 pascal. If it contains, अगर मान लो कंटेनर के अंदर, if it contains 20 gram helium gas, find temperature. तो आपको बताना है कि कंटेनर का टेम्परेचर कितना होगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ के गिवन लिखना सीखो। देखो, a container of volume 2 metre cube, तो वॉल्यूम कितना दे रखा है 2 metre cube, has pressure of 20,000 pascal, तो प्रेशर कितना दे रखा है 20,000 pascal. If it contains 20 gram helium gas, सबसे पहले नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, मास अपॉन मोलार मास। तो मास कितना दे रखा है 20 ग्राम, और हीलियम का मोलार मास कितना होता है 4 ग्राम। अगर तुम्हें नहीं पता है तो कुछ कुछ मोलार मास तो बेटा याद रख के जाना। हीलियम का मोलार मास होता है 4, तो ये आ जाएगा तुम्हारा 5, और आपको निकालना है टेम्परेचर, तो PV equal to N R T. तो P भी है, V भी है, N भी है, R भी है, बस T नहीं है, तो ये आ जाएगा T। और याद रखना T की जो वैल्यू आएगी ना वो किसमें आएगी, केल्विन में आएगी। गलती से भी उसको सेल्सियस में पुट मत कर देना। तो इस तरीके से हम लोग क्या निकालेंगे, टेम्परेचर, और इस तरीके से हम लोग आइडियल गैस इक्वेशन यूज करना सीखते हैं। किसी को इस न्यूमेरिकल में कोई डाउट है तो पूछो, वरना अगला न्यूमेरिकल आप लोगों को करना है। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, वरना अगला आप लोगों को करना है। यश, डाउट है? कोई भी डाउट है तो पूछो। दिशा, कोई डाउट है तो पूछ सकते हो यार, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, कोई डाउट नहीं है तो अगला क्वेश्चन तुम लोग सॉल्व करोगे। आसान क्वेश्चन दे रहा हूं, जल्दी आंसर आ जाएगा। देखो एक सेकंड ना, तो क्वेश्चन है ये, a container has volume of 10 meter cube and contains 20 gram hydrogen gas. A container is volume 10 meter cube and contains 20 gram hydrogen gas. 20 gram hydrogen gas है। If temperature is 27 degree Celsius, find pressure. तो आपको बताना है उसके अंदर प्रेशर कितना होगा। फाइंड प्रेशर इनसाइड कंटेनर निकालो, और आर की वैल्यू पुट मत करना, आप आंसर आर में ही निकाल लेना। आर की वैल्यू पुट मत करना, आंसर आर में ही निकाल लेना। चेक करो क्या आएगा इसका answer. A container has volume of 10 meter cube and contains 20 gram hydrogen gas. अगर तुम्हें H2 का मोलार मास नहीं पता है तो वो होता है 2 gram. If temperature is 27 degree Celsius, find pressure inside container. तो आपको बताना है कि कंटेनर के अंदर कितना प्रेशर होगा। सोचो क्या आएगा इसका आंसर। पहले अपनी कॉपी में आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, PV equal to N R T. ठीक है, अब चेक करो क्या क्या अननोन है। V है 10, टेम्परेचर मैंने तुम्हें क्या कहा था, केल्विन में लेना, तो 27 प्लस 273 कितना हो गया, 300 केल्विन। मैंने बोला आर को तुम आर ही रहने देना, आर के लिए पुट मत करना। और नंबर ऑफ मोल्स क्या होता है, मास upon molar mass. तो मास कितना है? बीस, मोलार मास दो तो ये कितना आ गया? टेन। तो आपका आंसर क्या आएगा? PV equal to N R T. तो पी कितना आ जाएगा? एन कितना है? टेन इंटू आर, टेम्परेचर कितना है? तीन सौ और वॉल्यूम कितना है? दस। तो प्रेशर कितना आया आपका? थ्री हंड्रेड आर. कोई डाउट है? यहाँ पे थ्री हंड्रेड आर आया, बस ये आपका आंसर है। पर एग्ज़ाम में आर की वैल्यू पुट करना हुआ, ये नहीं कि सर ने बोला है नहीं करते, करना भाई eight point three one four करना और आंसर आएगा पास्कल में। ये तो वहाँ मैं टाइम बचाने के लिए ये दिए जल्दी जल्दी कराता हूँ। वरना होगा क्या, ऑनलाइन आँखें दुखती है इसलिए मैं जल्दी जल्दी कराता हूँ तुम्हें। लिख लिया तुम लोगों ने, कोई डाउट है तो पूछो। बस इस फॉर्मूले का एक वेरिएंट और पढ़ाऊँगा मैं। मैंने एक्चुअली आज इतना ही सोच रखा था कि आज मुझे सारे लॉ कराने, आइडियल गैस करानी है और वेरिएंट कराना है और सारे ग्राफ बनवाने और सबके न्यूमेरिकल कराने। तो बस एक स्टेप और बाकी है, फिर तुम तुम्हारे संडे की तरफ़ जा सकते हो। पर अब तक कोई डाउट है तो पूछो। एक क्या सॉरी दो चीजें और करानी है, कोई डाउट है तो पूछो। अब तक कोई डाउट है मानत, कोई डाउट है तो पूछो। दिशा, चारू, कोई डाउट है बेटा तो पूछ लो यार। ओके, कोई डाउट नहीं है तो देखो आइडियल गैस इक्वेशन में क्या होता है, एक वेरिएंट है। तुम बोलोगे सर वेरिएंट क्या होता है, कुछ नहीं होता है, फर्जी वाला है, बस याद रखना। पीवी इक्वल टू होता है एनआरटी, और मैं तुम्हें थोड़ी देर पहले बताया था एन क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स, मतलब mass upon molar mass into RT. तो इस वॉल्यूम को नीचे भेजो तो प्रेशर क्या हो जाएगा, mass upon volume RT by M, और मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी। तो प्रेशर का एक और फॉर्मूला क्या हो जाएगा, rho R T by M. लिख लो P equal to rho R T by M. और यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे एम होता है तुम्हारा मोलार मास। और याद रखना एक गलती जो बच्चे करते हैं इस फॉर्मूले में, मोलार मास वो लिखते ग्राम में, बल्कि आपको किसमें लेना है, केजी में, है ना। क्योंकि इस फॉर्मूले में तो क्या होता है, अपन मास भी ग्राम में लेते हैं, मोलार मास भी ग्राम में लेते हैं, तो ग्राम ग्राम कट जाता है, लेकिन इस फॉर्मूले में कटेगा नहीं। तो जो मोलार मास लोगे आप किसमें लोगे, केजी में लोगे। टेम्परेचर किसमें लोगे, केल्विन में लोगे। लिख लो इस फॉर्मूले को, ठीक है, बस ये लिख लो। और बस एक चीज लास्ट लॉ और है आज का, फिर अपन खत्म करेंगे। टेंशन मत लो, आज जूम पे कोई लिमिट नहीं है, आज तुम्हें रिज्वाइन नहीं करना पड़ेगा, कोई लिमिट नहीं है इस पे आज।
ओके लिख लिया? कोई डाउट है विदुषी? नंबर ऑफ़ मोल्स को मैंने लिखा मास अपॉन मोलार मास फिर वॉल्यूम को नीचे भेजा तो मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है? डेंसिटी होता है। तो P equal to rho R T by M ये रो क्या चीज़ है? ये रो है डेंसिटी टी केल्विन में मोलार मास किसमें लेना? केजी में। बस एक लास्ट चीज़ और है आज की, लिख लो अपनी कॉपी में। एवागाड्रोस लॉ तो एवागाड्रो क्या बोलता है? तो according to this law at same temperature तो मान लो ये एक कंटेनर है और ये एक कंटेनर है। एट सेम टेम्परेचर तो इसमें भी टेम्परेचर T1 मान लो इसमें भी temperature T1 and pressure pressure भी सेम है। इसका प्रेशर भी P1 इसका भी P1 equal volume भाई वॉल्यूम भी सेम है, इसमें भी V1 इसमें भी V1 तो according to this law at same temperature and pressure यहाँ पे कॉमा आएगा actually equal volume of all gases contain equal number of molecule तो ये तो हो गई अंग्रेज़ी, अब इसका हिंदी अनुवाद करते हैं। तो पहले इस गैस के लिए आप आइडियल गैस इक्वेशन लिखो तो P1 V1 equal to N R T one मान लो इसमें number of moles N one है, इसमें number of moles N two है। अब दूसरी के लिए लिखो इक्वेशन तो P1 V1 लेकिन इसमें नंबर ऑफ़ मोल्स कितने? N2 R और T1 आ जाएगा। क्योंकि दोनों में प्रेशर भी सेम है वॉल्यूम भी सेम है टेम्परेचर भी सेम है। तो ये इक्वेशन नंबर वन ये इक्वेशन नंबर टू आप इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड करो, देखो क्या आता है। तो P1 V1 equal to N R T one और P1 V1 equal to N two R T one दोनों को डिवाइड करो। P1 V1 से P1 V1 गया आर टी वन से आर टी वन गया तो आपके नंबर ऑफ़ मोल्स क्या आ गए बराबर। और याद रखना, अगर नंबर ऑफ़ मोल्स बराबर होते हैं तो नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स भी बराबर होते हैं। क्योंकि अगर तुम्हें नहीं पता हो, नौवीं क्लास में आता है ये। नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स का फॉर्मूला आता है number of moles into Avogadro number. तो अगर दोनों नंबर ऑफ़ मोल्स सेम है तो दोनों में नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल भी क्या होंगे? सेम होंगे। लिख लो। लिख लो इसमें, और कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। इसके साथ आज की क्लास अपनी खत्म होती है। और कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। ठीक है, कोई डाउट नहीं है तो आज ये तो आज काफ़ी तुमने पढ़ा है कुछ, आज ट्वेंटी थ्री स्लाइड्स हैं तो ये मैं आपको भेज दूँगा और न्यूमेरिकल की शीट भी मैं आपको भेज दूँगा तो वो भी तुम सॉल्व कर लेना और कोई डाउट है तो तुम मुझे भेज भी सकते हो, ठीक है? चलो ओके यार, bye bye, enjoy your Sunday, tata.